तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं 12th class के Urdu का चैप्टर नंबर 4, जिसका नाम है Inshaiya kya hai। बड़ा ही मज़ेदार और इम्पॉर्टेंट चैप्टर है ये, इसीलिए इस चैप्टर को एकदम धीरे धीरे और आराम आराम से समझेंगे ताकि एक भी पॉइंट छूटे ना, सारा पॉइंट माइंड में फिट हो जाए। आप लोगों का एग्ज़ाम अभी तो बहुत ही ज़्यादा दूर है, बहुत ही पहले मैं सेशन स्टार्ट कर चुकी हूँ और इसीलिए आराम आराम से समझते हैं चीज़ों को और हर एक पॉइंट को माइंड में फिट करते चलिएगा। और मैं बताते चलूँगी आप लोगों को कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, कहाँ से ऑब्जेक्टिव, कहाँ से सब्जेक्टिव, ये हर एक चीज़ जहाँ जहाँ पर मैं नोक करती हूँ ना वहीं से क्वेश्चन उठाता है। इसीलिए जहाँ जहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूँगी कि हाँ यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन पूछ सकता है, तुरंत वो चीज़ याद कर लेना है आप लोगों को, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, मैं जानती हूँ कि आप लोग बहुत ही ज़्यादा समझदार हैं, आप लोग बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हैं, आप लोग का दिमाग बहुत ज़्यादा तेज़ चलता है, मैं जानती हूँ। और इसीलिए इस चैप्टर का टाइटल पढ़कर आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि आखिर इस चैप्टर में बताया क्या गया है। देखिए, चैप्टर का टाइटल है Inshaiya kya hai। जी हाँ, बिल्कुल सही सोच रहे हैं आप लोग। इस चैप्टर में यही बताया गया है कि Inshaiya किसे कहते हैं, क्या है Inshaiya और Inshaiya में कौन-कौन सी चीज़ें होनी चाहिए। मतलब कि Inshaiya की खसूसियत, विशेषताओं को बताया गया है इस चैप्टर में। लेकिन है ये चैप्टर एक मजमून, ध्यान में रखिएगा। भले इस चैप्टर में बताया गया है कि Inshaiya kya hai, लेकिन ये चैप्टर कोई Inshaiya नहीं है, ये चैप्टर एक मजमून है। ये बात माइंड में फिट कर लीजिए। अगर एग्जाम्पल के तौर पर मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश करूँ, जैसे कि मान लीजिए एक पेज मैं ले ली और उस पेज पर लिखना स्टार्ट कर दी मैं कि अफसाना यानी कि कहानी किसे कहते हैं, क्या है अफसाना, अफसाना में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, अफसाना की क्या क्या खसूसियत यानी कि कौन कौन सी विशेषताएं हैं, ये सारा चीज़ लंबा चौड़ा एक पेज लिख कर मैं तैयार कर दी और उसका टाइटल दे दी कि अफसाना क्या है। तो क्या आप उस लिखे हुए को अफसाना कहेंगे, कहानी कहेंगे? क्या मैं उसको कहानी लिखी हूँ, मैं अफसाना लिखी हूँ? जी नहीं, वो अफसाना नहीं है, बल्कि वो एक मजमून है, निबंध है, जो कि मैं अफसाना के ऊपर लिखी हूँ। यानी कि वो मजमून अफसाना के ऊपर लिखी हूँ, उसमें ये बताई हूँ कि अफसाना किसे कहते हैं, अफसाना में क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, अफसाना की विशेषता क्या है। यानी कि वो जो टाइटल में दी हूँ अफसाना क्या है, वो क्या है, एक मजमून है। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर हुआ है। भले इस चैप्टर का टाइटल है Inshaiya kya hai, लेकिन ये चैप्टर एक Inshaiya नहीं है, ये चैप्टर एक मजमून है जो कि Inshaiya के ऊपर लिखा गया है। यानी कि इस चैप्टर में, इस मजमून में, इस निबंध में बताया गया है कि Inshaiya kya hai, Inshaiya में क्या क्या खसूसियत, विशेषताएं क्या क्या हैं, ये हर एक चीज़, यानी कि फुल्ली डिटेल्स आप लोग को पढ़ना है Inshaiya के बारे में। मतलब आज के इस चैप्टर में आप लोग समझ जाएंगे कि Inshaiya किसे कहते हैं, ठीक है। तो थोड़े देर के लिए इस चैप्टर को रखते हैं साइड में और इस चैप्टर के जो राइटर हैं मुसन्निफ़, उनके बारे में जितना भी डिटेल्स दिया गया है आप लोग के बुक में, उन सभी डिटेल्स को चलिए समझ लेते हैं, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मुसन्निफ़ और चैप्टर दोनों से क्वेश्चन पूछा जाता है और इनफैक्ट 60% क्वेश्चन मुसन्निफ़ लेखक से पूछा जाता है और बचा 40% वो चैप्टर से पूछा जाता है। यानी कि 100% में से 60% क्वेश्चन आप लोग के एग्ज़ाम में मुसन्निफ़ लेखक से पूछा जाता है और 40% क्वेश्चन चैप्टर से पूछा जाता है। तो दोनों पढ़ना आप लोग के लिए ज़रूरी है। तो जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है मुसन्निफ़ यानी कि लेखक के बारे में पढ़ना, चलिए इन्हीं के बारे में समझ लेते हैं। देखिए Inshaiya kya hai, इस चैप्टर के जो राइटर हैं मुसन्निफ़, वो है वज़ीर आगा। मुसन्निफ़ कौन है, क्या नाम है? वज़ीर आगा। अब देखिए वज़ीर आगा जो है ना, ये नक्काद के साथ साथ शायर के साथ साथ Inshaiya निगार भी हैं, यानी कि ये नक्काद, शायर, Inshaiya निगार तीनों हैं। अब आप लोग कहेंगे कि शायर जानते हैं कि जो इंसान शेर और शायरी लिखता है उसको कहते हैं हम लोग शायर। Inshaiya निगार भी जानते हैं क्योंकि जो Inshaiya लिखता है उसी को कहते हैं Inshaiya निगार। और Inshaiya किसे कहते हैं अभी मैं आप लोग को बताने वाली हूँ, टेंशन नहीं लीजिए। लेकिन ये नक्काद है क्या चीज़, नक्काद किसे कहते हैं? तो देखिए नक्काद किसे कहते हैं ज़रा समझ लीजिए। तनकीद, उससे पहले आप लोग को समझना होगा कि तनकीद किसे कहते हैं। तनकीद का मतलब होता है हिंदी में आलोचना। मतलब तनकीद का मतलब ये है कि खरे खोटे की पहचान करना। अगर कोई राइटर कुछ भी लिखा हो, कविता लिखा हो, कहानी लिखा हो, निबंध लिखा हो, दास्तान लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, उसमें क्या सही है और क्या गलत है, उसमें क्या विशेषता है और क्या कमी है, ये खरे खोटे की पहचान करके लिख कर बता देना ही क्या कहलाता है, तनकीद कहलाता है। और जो इंसान तनकीद लिखता है उसको कहते हैं हम लोग तनकीद निगार। ठीक है, क्या कहते हैं? तनकीद निगार। यानी कि जो इस तरह खरे खोटे की पहचान करके लिख कर बता देता है उस इंसान को कहते हैं तनकीद निगार। और खरे खोटे की पहचान करना यानी कि अच्छाई और बुराई की पहचान करके लिख कर बता देना कि हाँ ये बंदा जो है ना, ये लेखक इस ये लिखे हैं नज़्म या फिर दास्तान या फिर आप बोल सकते हैं मरसिया लिखे हैं या फिर मजमून लिखे हैं, जो कुछ भी लेखक लिखा है इसमें ये अच्छाई है और ये बुराई है, ये लिख कर बता दिया गया, तो उस लिखे हुए को कहेंगे तनकीद। और जो इंसान ये लिखता है उसको क्या कहते हैं? तनकीद निगार। यानी कि जो इंसान तनकीद लिखता है उसको कहते हैं तनकीद निगार। और इसी को शॉर्टकट में कहते हैं तनकीद निगार को नक्काद, यानी कि आलोचक। इसको हिंदी में क्या कहते हैं? आलोचक। याद रखिएगा, जो आलोचना करता है। आलोचना करने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ बुराई ही जाहिर करो, लिखकर बुराई बुराई ही बता देना ही आलोचना नहीं कहलाता है। आलोचना का मतलब अच्छाई बुराई दोनों बताओ, यानी कि जिस विषय के बारे में आप लिख रहे हो उसके बारे में क्या अच्छाई है, उसकी क्या अच्छाइयाँ हैं और उसकी क्या बुराइयाँ हैं, दोनों लिख कर बता देना ही आलोचना कहलाता है, यानी कि तनकीद कहलाता है। और जो इंसान लिखता है उसको कहते हैं तनकीद निगार, और तनकीद निगार को शॉर्टकट में नक्काद यानी कि आलोचक कहते हैं, यानी कि आलोचना लिखने वाला आलोचक। तनकीद को हिंदी में आलोचना, ठीक है। और जो आलोचना लिखेगा उसको आलोचक ही ना कहेंगे, आलोचक को Urdu में क्या कहते हैं, नक्काद या फिर इसको तनकीद निगार, दोनों का मतलब एक ही है, यानी कि बतिया is same same but different is तनी मनी, <laughs> यानी कि बात सेम सेम है, डिफरेंट थोड़ा सा है। तनकीद निगार बोलिए फिर नक्काद बोलिए, दोनों का मतलब एक ही है, दोनों का मतलब होता है आलोचक, जो आलोचना को लिखता है। तो वज़ीर आगा क्या है, नक्काद भी हैं यानी कि आलोचक भी हैं, शायर भी हैं यानी कि शेर व शायरी भी लिखते हैं, और Inshaiya निगार भी है यानी कि Inshaiya भी लिखते हैं। तीनों याद रखिएगा। नक्काद भी हैं यानी कि ये तनकीद भी लिखा करते हैं, शायर भी है यानी कि शेर व शायरी भी लिखते हैं, और Inshaiya निगार भी है यानी कि Inshaiya भी लिखा करते हैं। ये याद रखिएगा। ऑब्जेक्टिव यहाँ से पूछता है कि वज़ीर आगा दर्ज ज़ैल में क्या नहीं है, दर्ज ज़ैल में से क्या नहीं है। ऑप्शन ए में दिया रहेगा नक्काद, बी में दिया रहेगा शायर, और सी में दिया रहेगा Inshaiya निगार, और डी में दिया रहेगा अफसाना निगार। तो क्या वज़ीर आगा अफसाना निगार है? नहीं। तो option number D is the right answer, option number D tick कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वज़ीर आगा की पैदाइश हुई थी 1922 ईस्वी में पाकिस्तान के सरगोधा के वज़ीर कोट इलाके में। याद रखना है, यहाँ से ऑब्जेक्टिव पूछ देता है वज़ीर आगा की पैदाइश कहाँ हुई थी, ऑप्शन में दिया रहता है वज़ीर कोट, नहीं तो पाकिस्तान दे देगा। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि वज़ीर आगा कब पैदा हुए, उनकी पैदाइश कब हुई, तो 1922 दिया रहेगा ऑप्शन में। आगे बढ़ते हैं। गवर्नमेंट कॉलेज से तालीम हासिल करने के बाद यानी कि सरकारी कॉलेज से ये शिक्षा प्राप्त कर लेने के बाद पंजाब यूनिवर्सिटी में Urdu अदब में पीएचडी भी किए। Urdu अदब में ये पीएचडी भी किए थे। कहाँ से? तो पंजाब यूनिवर्सिटी से। किताबें ये बहुत सारी लिखे हैं, जो मुख्य किताबें हैं आप लोगों के बुक में दिया गया है, मुख्य किताबों के नाम मेन मेन। Urdu अदब में तंज़ व मज़ाह, Urdu शायरी का मिजाज, नज़्म जदीद की करवटें, तख्लीक़ी अमल, तनकीद और मजलिसी तनकीद, ये जो है ना ये सारा इनके लिखे हुए किताब का नाम है, याद रखिएगा। यहाँ से भी ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है कि वज़ीर आगा दर्ज ज़ैल में कौन, दर्ज ज़ैल में से कौन वज़ीर आगा की लिखी हुई किताब नहीं है। इनमें से कोई तीन दे देगा और एक ऐसा देगा किताब जो कि वज़ीर आगा द्वारा नहीं लिखा गया है। तो इस तरह आप लोगों को पहचानना रहता है, ठीक। अब आगे बढ़िए, वज़ीर आगा की मज़ामीन के मजमुए का भी नाम आप लोगों के बुक में दिया गया है। मज़ामीन के मजमुआ का मतलब क्या? मजमून मतलब निबंध और मजमुआ मतलब किताब, यानी कि निबंध के किताब का भी नाम दिया गया है आप लोग के बुक में, याद रखिएगा। वज़ीर आगा के द्वारा लिखा। देखिए वज़ीर आगा मैं बोल रही हूँ ना, तो आप लोग को कभी कभी ऐसा लग रहा होगा कि मैं वज़ीर आगा बोल दे रही हूँ, इनका नाम ही ऐसा है। वज़ीर आगा बोलो तो ऐसा लग रहा है कि वज़ीर आगा मैं बोल रही हूँ। इस तरह मुझे भी खुद फील हो रहा है कि ऐसा लग रहा है कि वज़ीर आगा, वज़ीर आगा नहीं वज़ीर आगा, ठीक है। वज़ीर आगा के ये मज़ामीन यानी कि निबंध के किताब का नाम लिखा गया है। देखिए तनकीद और एहतसाब, नए तनाज़र और मानी और तनाज़र, याद रखिएगा ये इनके निबंध के किताब का नाम है। और इनकी मशहूर तवील नज़्म एक है जिसका नाम है आधी सदी के बाद। मशहूर तवील नज़्म यानी कि बहुत ही फेमस, बहुत ही लंबी कविता का नाम है आधी सदी के बाद। ये मशहूर तवील नज़्म है, यानी कि बहुत ही लंबी नज़्म, बहुत ही लंबी कविता है। आधी सदी के बाद ये क्वेश्चन पूछ देता है ऑब्जेक्टिव में। और इनकी कुल्लियात भी है। कुल्लियात मतलब समझिए कि संग्रह, हिंदी में बोला जाता है संग्रह, संकलन, ठीक है ना। तो लफ्ज़ों की छागल, ये इनका कुल्लियात यानी कि संकलन है। ये भी ऑब्जेक्टिव में पूछ दिया था इस बार जो 12th class का एग्ज़ाम हुआ था, तो याद रखना है ये हर एक पॉइंट जहाँ जहाँ पर भी मैं आप लोग को नोट कर दे रही हूँ। अब देखिए आगे लिखा गया है इंशाइयों का मजमुआ का नाम आप लोग के बुक में दिया गया है। वज़ीर आगा जो है ना, ये Inshaiya निगार भी है ना, Inshaiya लिखते हैं, इसीलिए इनके इंशाइयों का मजमुआ यानी कि इंशाइयों का किताब भी है। पहला है चोरी से यारी तक और दूसरा है दूसरा किनारा। ये पहला और ये दूसरा, याद रखना है। ये दो इंशाइयों का किताब जो कि वज़ीर आगा द्वारा लिखा गया है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। बस इतना ही डिटेल्स दिया गया है वज़ीर आगा के बारे में। तो यहाँ पर हो गया वज़ीर आगा यानी कि मुसन्निफ़ के बारे में सारा डिटेल्स कंप्लीट। अब चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। अब लाते हैं हम लोग एकदम सामने इस चैप्टर को, साइड में रख दिए थे ना, अब सामने लाते हैं इसको और इसको पढ़ना स्टार्ट करते हैं और समझ लेते हैं कि आखिर Inshaiya kise kahte hai, क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं इस चैप्टर में Inshaiya के बारे में। तो अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं फिर से बोर्ड पर लिख दी हूँ। अगर आप लोग को छोटा दिखाई दे रहा है, धुंधला दिखाई दे रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि थोड़ा बड़ा बड़ा लिखिए, साफ नहीं दिखाई दे रहा है। तो अगर आप लोग को साफ नहीं दिखाई दे रहा है ना, तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए। साफ इसलिए नहीं दिखाई देता है क्योंकि आप लोगों का क्वालिटी कम होता है, एकदम लो होता है। यूट्यूब जो है ना, सभी तरह के फीचर्स दिया है। वीडियो के यहाँ पर कोने में 3 डॉट आता है, वहाँ पर क्लिक करेंगे, वहाँ पर क्वालिटी बढ़ाने का ऑप्शन आता है। चार तक अस्सी नहीं तो सेवन ट्वेंटी पिक्सल में कर कर देखेंगे, एकदम साफ और क्लियर दिखाई देगा। जो मैं लिखी हूँ, जहाँ जहाँ नुक्ता और बिंदी दी हूँ, ये हर एक चीज़ आप लोग को दिखाई देने लगेगा। बस आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए, ठीक है। और अगर मैं बहुत ज़्यादा फास्ट बोल रही हूँ तो आप लोग स्लो भी कर सकते हैं, और बहुत ज़्यादा स्लो बोल रही हूँ तो आप लोग फास्ट भी कर सकते हैं। ये भी फीचर्स दिया है यूट्यूब, सभी तरह के फीचर्स दिया है, तो आप लोग फीचर्स का फ़ायदा उठाइए। अगर फास्ट बोल रही हूँ तो आप लोग क्या कर सकते हैं, स्लो कर सकते हैं, और बहुत ज़्यादा स्लो मैं बोल रही हूँ तो फास्ट भी कर सकते हैं। चलिए पढ़ते हैं आगे और समझते हैं। Inshaiya, अब बात आती है कि किसे कहते हैं। तो Inshaiya जो है ना, सबसे पहले समझिए ये एक नसरी सिन्फ है। नसरी सिन्फ मैं आप लोगों को जब चैप्टर पढ़ाना स्टार्ट की थी, स्टार्टिंग में ही बताई थी, जब आप लोगों का सेशन स्टार्ट हुआ था फर्स्ट वीडियो में ही, जब फर्स्ट चैप्टर पढ़ा रही थी वहाँ पर बताई थी कि मजमून के चार टाइप, मजमून के चार किस्में होती है। पहला है तनकीदी मजमून, दूसरा है इल्मी मजमून, तीसरा है ज़रीफ़ाना मजमून और चौथा है Inshaiya. लास्ट में था Inshaiya. तो Inshaiya जो है ना, इतना तो आप लोगों को समझ में आ गया कि Inshaiya एक मजमून का ही टाइप है, लेकिन आप Inshaiya को मजमून नहीं कह सकते हो।
Inshaiya मजमून का ही किस्म है, Inshaiya मजमून ही की तरह, निबंध ही की तरह लिखा जाता है, Inshaiya मजमून का ही एक टाइप है, लेकिन आप Inshaiya को मजमून नहीं कह सकते हो क्योंकि Inshaiya का लिखने का तरीका ही अलग होता है। गैर रस्मी तरीक़ेकार ही Inshaiya को दूसरी असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करती है, यानी कि Inshaiya का लिखने का तरीका ही दूसरे असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करती है, यानी कि दूसरे कैटेगरी से, मजमून से, अफसाना से, दास्तान से, दूसरे कैटेगरी से इसको अलग एक यूनिक बना देती है। Inshaiya का लिखने का तरीका, इसको अलग ढंग से लिखा जाता है। Inshaiya Inshaiya को अनौपचारिक तरीके से लिखा जाता है, इसका यूनिक वे होता है और इसी वजह से गैर रस्मी तरीक़ेकार ही Inshaiya को दूसरे कैटेगरी से एकदम अलग बना देती है, एक यूनिक बना देती है, ठीक है, दूसरे असनाफ़ अदब से अलग कर देती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछता है कि क्या गैर रस्मी तरीक़ेकार ही Inshaiya को दूसरे असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करती है, तो बोलिएगा जी हाँ, ठीक है। अब देखिए Inshaiya में कौन कौन सी चीज़ें जो है ना, Inshaiya में क्या क्या खसूसियत, कौन कौन सी विशेषताएं होती है। इतना तो समझ में आ गया कि Inshaiya जो है ना मजमून का ही एक किस्म है और Inshaiya को आप मजमून नहीं कह सकते हो क्योंकि Inshaiya का लिखने का तरीका होता है एक अलग यूनिक वे होता है, एक अनौपचारिक तरीके से लिखा जाता है Inshaiya को। अब देखिए Inshaiya में क्या क्या चीज़ें होती है। सबसे पहले तो Inshaiya में ताज़गी होनी चाहिए। क्या किसी भी लिखे हुए चीज़ को हम लोग Inshaiya कह सकते हैं? कोई भी लिखा हुआ मजमून है, क्या उसको हम लोग Inshaiya कह देंगे? जी नहीं। सबसे पहली खसूसियत, सबसे पहली विशेषता है Inshaiya का ताज़गी। ताज़गी होना चाहिए। अगर आप लोगों को दो तीन दिन या फिर दस पंद्रह दिन का सड़ा बासी खाना दे दिया जाए तो क्या आप लोग उसको खा पाएंगे? नहीं ना खा पाएंगे। बिल्कुल उसी तरह Inshaiya में पुरानी बासी बातों को नहीं लिखा जाता है, Inshaiya में ताज़ापन रहता है, नई नई चीज़ें। मतलब जो Inshaiya निगार है ना, Inshaiya लिखने वाला, वैसी बातों को Inshaiya में नहीं लिखता है जो कारी यानी कि पढ़ने वाला पहले से ही जानता हो। कोई नया सोच, नया विचार रखता है, नई बात लिखता है। तो ये Inshaiya की सबसे बड़ी खसूसियत, सबसे बड़ी विशेषता है, याद रखिएगा, ताज़गी, नयापन होना चाहिए, नया बात। जैसे कि Inshaiya निगार को मार्कर के बारे में लिखना है तो Inshaiya निगार जो है ना अपने Inshaiya में वैसी बातों को नहीं लिखेगा, मार्कर के बारे में वैसी बातों को नहीं लिखेगा जो लोग पहले से ही जानते हो। जो पढ़ने वाला कारी है, जो कि पढ़ेगा Inshaiya को, वो बात पहले से उसको पता नहीं रहनी चाहिए। Inshaiya निगार को कुछ नया ढूंढना रहता है। मार्कर के बारे में तो सभी लोग जानते हैं कि हाँ भाई ये मार्कर है, इसे लिखा जाता है और इस मार्कर में सबसे बड़ी विशेषता है कि इसको हाथ से भी मिटाओ तो ये मिट जाएगा, ठीक है। लेकिन Inshaiya निगार जो है ना, Inshaiya के लिखने के दौरान मार्कर के बारे में अगर लिख रहा है तो मार्कर में कुछ नया सोचेगा, मार्कर को ध्यान से देगा, कुछ नई चीज़, नया सोच विचार निकालेगा और मार्कर के बारे में कुछ नई बात लिखेगा जो कि कारी यानी कि पढ़ने वाला पहले से नहीं जानता हो। तभी तो कारी को पढ़कर यानी कि पढ़ने वाला जो Inshaiya को पढ़ेगा, पढ़कर खुश हो जाएगा, उसका दिल खुश हो जाएगा, कुछ नई बात उसको सीखने को मिलेगी। इसीलिए Inshaiya में ताज़गी रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और जिस Inshaiya में ताज़गी ना हो वो Inshaiya मान लीजिए कि फ्लॉप है।
Inshaiya में ताज़ापन होना चाहिए, नई बात होनी चाहिए जो इंसान पहले से नहीं जानता हो। ठीक है, आगे बढ़िए। Inshaiya का खालिक उस शख्स की तरह होता है जो दफ्तर से छुट्टी के बाद घर पहुंचकर चुस्त सा लिबास उतार कर ढीले ढाले कपड़े पहन लेता हो। Inshaiya का जो खालिक होता है यानी कि Inshaiya निगार, Inshaiya लिखने वाला, वो उस व्यक्ति की तरह होता है जो दफ्तर से छुट्टी के बाद घर पहुंचकर चुस्त सा लिबास उतार कर, जो चुस्त सा लिबास पहना रहता है कोट पैंट वगैरह, तो काम से छुट्टी के बाद अपना घर पर आकर सारा चुस्त सा लिबास उतार कर एकदम ढीले ढाले कपड़े पहन लेता हो और तब Inshaiya की तख्लीक करता हो यानी कि Inshaiya लिखता हो। उस शख्स की तरह होता है Inshaiya का खालिक। आगे बढ़िए, Inshaiya की अगली खूबी है तंज़ व मज़ाह। Inshaiya की इस्नाफ़ी खूबी है, मतलब Inshaiya में तंज़ व मज़ाह होना चाहिए, हंसी मजाक भी होनी चाहिए, कमेंट भी होना चाहिए। जिस टॉपिक के ऊपर Inshaiya लिखा जा रहा है उस पर कमेंट किया गया हो, थोड़ी हंसी भी हो। अब ये नहीं कि बहुत ही ज़्यादा हंसी मजाक हो, जी नहीं, ना ही बहुत ही ज़्यादा हंसी मजाक हो और ना ही बहुत ही ज़्यादा कम, थोड़ा मतलब मीडियम में होना चाहिए। और उसके बाद से Inshaiya का जो Inshaiya निगार होता है, Inshaiya की तख्लीक करने वाला व्यक्ति जो Inshaiya लिखता है, उसको ऐसी आज़ादी मयस्सर होती है, यानी कि उसको ऐसी आज़ादी मिली रहती है ना कि वो अपने टॉपिक को, अपने उन्वान यानी कि टाइटल को छोड़कर कहीं दूसरे टॉपिक पर भी जा सकता है। मान लीजिए अभी Inshaiya निगार जो है किसके ऊपर Inshaiya लिख रहा है, कलम के ऊपर, ठीक है, कलम के ऊपर Inshaiya लिखना है Inshaiya निगार को। तो Inshaiya निगार को ऐसी आज़ादी मिली रहती है ना कि ठीक है उसको कलम के ऊपर लिखना है, उसका उन्वान यानी कि टाइटल क्या है, कलम के ऊपर Inshaiya लिखना, तो वो कलम के ऊपर लिखेगा, लेकिन उसको ऐसी आज़ादी मिली रहती है कि वो कलम को छोड़कर यानी कि अपने टाइटल को छोड़कर दूसरे जगह भी जा सकता है, दूसरे टॉपिक पर भी जा सकता है, यानी कि कलम को छोड़कर वो कुत्ते, बिल्ली, चिड़िया या फिर घर के बारे में भी बात कर सकता है, किसी भी चीज़ के बारे में, मतलब दूसरे टॉपिक के ऊपर भी बात कर सकता है, लेकिन वापस घूम घाम कर लौट कर कलम के टॉपिक पर ही आना होगा, यानी कि उन्वान पर ही आना होगा। ठीक है, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है कि Inshaiya निगार जो होता है उसको कैसी आज़ादी मिली रहती है, तो यही आज़ादी मिली रहती है कि वो अपने उन्वान को छोड़कर किसी दूसरे टॉपिक के बारे में, किसी दूसरे मुद्दे के बारे में बात कर सकता है, लेकिन वापस लौट कर उसको अपने उन्वान यानी कि अपने टाइटल पर ही आना रहता है। ठीक है, कलम के बारे में लिख रहा है Inshaiya निगार तो कलम के बारे में लिख रहा है, लिखे, और कलम को छोड़कर कहीं दूसरी जगह जा सकता है, घर के बारे में बात कर सकता है, पेड़ पौधों के बारे में बात कर सकता है, ठीक है, कुत्ते के बारे में बात कर सकता है, बिल्ली के बारे में बात बात कर सकता है, अपने इंडिया के बारे में बात कर सकता है, किसी भी चीज़ के बारे में बात कर सकता है। ठीक है, लेकिन वापस उसको घूमकर कलम के टॉपिक पर ही आना रहता है। ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गया। आगे बढ़िए। अदम तकमील Inshaiya की इम्तियाज़ी खसूसियत है। अदम तकमील यानी कि अधूरापन, तो अधूरापन जो है ना Inshaiya की इम्तियाज़ी खसूसियत है, ये भी बहुत बड़ी विशेषता है। मतलब कि Inshaiya को ले जाकर लास्ट में अधूरा छोड़ दिया जाता है, कंप्लीट नहीं लिखा जाता है, ताकि जो पढ़ने वाला कारी है वो अपने आप से ही दिमाग लगाए कि आगे क्या हुआ होगा। जैसे कि एक मूवी आया था बाहुबली, ले जाकर लास्ट में अधूरा छोड़ दिया गया था, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा। ये लास्ट में सभी ऑडियंस के माइंड में सवाल उठ गया था कि कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, क्यों मारा, क्यों मारा, ठीक है। तो अलग-अलग जो लोग हैं अपना अलग-अलग दिमाग लगा रहे थे कि क्यों मारा होगा, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा होगा। तो जिस तरह उस मूवी को लास्ट में ले जाकर अधूरा छोड़ दिया गया था ना, उसी तरह इंशाइया को भी लास्ट में ले जाकर अधूरा छोड़ दिया जाता है। मतलब इसको भी कंप्लीट नहीं लिखा जाता है, लास्ट में ले जाकर अधूरा छोड़ दिया जाता है ताकि जो पढ़ने वाला है खुद ही से दिमाग लगाए कि आगे क्या हुआ होगा। और अलग-अलग इंसान अपना अलग-अलग, अ, अनुभव के साथ साथ अपना अलग-अलग दिमाग लगाता है कि हाँ आगे इस तरह हो गया होगा, आगे इस तरह हो गया होगा, अपने से दिमाग लगाकर संतुष्ट हो जाता है, ठीक है। और इंशाइया की मज़ीद खूबी इख्तिसार भी है। इख्तिसार यानी कि, अ, आप बोल सकते हैं शॉर्टकट लिखा जाता है, ज़्यादा लंबा नहीं। इंशाइया को बहुत ही लंबा नहीं लिखा जाता है, इसको लघु करके लिखा जाता है, मतलब शॉर्ट लिखा जाता है। अब इसका मतलब ये नहीं कि इंशाइया निगार के पास लफ्ज़ों की कमी है, इसके पास शब्द नहीं है, जी नहीं। इंशाइया निगार चाहे तो कितना भी लंबा लिख सकता है, 10 पेज का भी इंशाइया लिख सकता है, लेकिन इंशाइया को एकदम शॉर्ट करके लिखा जाता है, ज़्यादा लंबा नहीं लिखा जाता है। अगर ज़्यादा लंबा लिखा जाएगा तो जो पढ़ने वाला है कारी वो उकताहट फील करने लगेगा, उग जाएगा पढ़ते पढ़ते, इसलिए इसको शॉर्टकट लिखा जाता है। तो I hope आप लोगों को इंशाइया समझ में आ गया होगा, इंशाइया की ये सारी खूबी समझ में आ गई, सारी विशेषताएं समझ में आ गई होगी। तो यहाँ पर हो जाता है फाइनली आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट। मुसन्निफ़ के बारे में भी समझ गए और चैप्टर पूरा पढ़ ही लिए, तो यहाँ पर पूर्ण रूप से आप लोग का चैप्टर कंप्लीट हो गया। I hope हर एक चीज़ समझ में आया है। समझ में आया तो कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें समझ में आ गई है, और वीडियो को लाइक कर दे अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और कोई भी कंफ्यूजन है तो भी आप हमें कमेंट में लिख कर ज़रूर पूछें ताकि मैं अगले वीडियो में वो कंफ्यूजन क्लियर कर दूँ, ठीक है। वीडियो को शेयर नहीं की है, बहुत ही ज़्यादा शेयर कर दे, जितना ज़्यादा हो सके दबा कर शेयर कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। और अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। और हाँ, एक बात तो मैं बताना भूल ही गई, यहाँ तक आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट। फर्स्ट बार तो मैं <laughs> स्क्रीनशॉट लेने का समय आप लोगों को दे देती हूँ, लेकिन दूसरी बार मैं भूल जाती हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी याद आ गया है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए फाइनली यहाँ पर हो जाता है आप लोगों का पूर्ण रूप से चैप्टर कंप्लीट। यहीं पर वीडियो को एंड भी कर देते हैं, विदा लेती हूँ आप सभी लोगों से। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।